Question number one part number three is sine five theta into cos two theta. अब ये कौन सा वाला फार्मूला है? Sine alpha into cos beta. हमारे पास क्या आएगा, यानी कि हमारे पास जो गिवन है चीज़ वो है एस और सी। अगर साइन पहले आता है तो ये हमारे पास कौन सा फार्मूला है, एस प्लस एस वाला ना, एस प्लस एस वाला। अब देखें क्या ये कंप्लीट फार्मूला है, एस और सी प्रोडक्ट की फॉर्म में हमेशा क्या आएगा, सबसे पहले टू लाजमी लगाता है। इसके बाद देखें two sine into cos beta equal to sine plus sine. अब यहाँ पे देखें, यहाँ पे हमारे पास सिर्फ फॉर्म पड़ी हुई है एस और सी की, हमारे पास क्या कमी पेशी है, टू की कमी पेशी है। तो हम क्या करेंगे, सारी इक्वेशन को टू के साथ मल्टीप्लाई भी करवाते हैं और उसी तरह जैसे मल्टीप्लाई करवाए और टू के साथ डिवाइड भी करवा देते हैं ताकि कोई इफेक्ट ना हो। अब देखें, अब यहाँ पे हमारे पास रिक्वायरमेंट पूरी हो गई। Two sine alpha into cos beta को हम कैसे एक्सपेंड करेंगे, sine alpha is five theta, यहाँ पे होगा ये अल्फा है, ये हमारे पास बीटा है, sine alpha plus two beta sine plus cos alpha is five theta minus beta is two theta over two. इसी तरह sine seven theta plus cos three theta over two, इस वन ओवर टू को बाहर लेते हैं तो हमारे पास क्या बचता है, sine seven theta plus cos three theta. Question number one part number four, two sine seven theta into sine two theta. ये हमारे पास किससे फार्मूला रिलेट कर रहा है, ये हमारे पास कर रहा है जनाब minus sine sine equal to product की फॉर्म में टू सब के साथ लाजमी आएगा। इसको जब हम एक्सपेंड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, सी माइनस सी। अब देखें हमारे पास अगर हम इसकी एक्सपेंडेशन करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, two sine alpha minus sine alpha into sine beta. इसका हमारे पास फार्मूला क्या होगा, cos alpha plus beta minus cos alpha minus beta. अब देखें ज़रा, अब यहाँ पे हमारे पास क्या चीज़ गिवन है, प्लस में है, लेकिन जो हमारे पास फार्मूला है वो नेगेटिव की सेंस में है। यहाँ पे है माइनस टू साइन साइन, यानी कि ये हमारे पास फार्मूला होना चाहिए, तो हम इसकी एक्सप्लेनेशन कर सकते हैं। अब देखें, अब यहाँ पे किस चीज़ की कमी है, माइनस की, तो पहले इस फॉर्म को करेक्ट करते हैं। हम इस तरह इस तरह लिख सकते हैं क्या, यहाँ पे हम करते हैं minus minus two sine seven theta into sine two theta. अब यहाँ पे देखें, जब ये माइनस माइनस के साथ मल्टीप्लाई होगा तो माइनस माइनस प्लस, वो हम दोबारा फिर क्वेश्चन में वापस चले जाएंगे। अब आगे ये माइनस को बाहर निकाल लें। अब ये minus two sine alpha into sine beta, यहाँ पे जो सेवन थीटा है अल्फा कंसीडर होगा, यहाँ पे टू थीटा कंसीडर होगा बीटा, ठीक है जी। अब देखें, अब हम सिंपल फार्मूला की तरफ आते हैं। फार्मूला हमारे पास क्या पड़ा हुआ है, cos alpha is seven theta, beta is two theta, bracket close. इसके बाद क्या करेंगे, minus cos alpha is seven theta and beta is minus two theta, ठीक है। बिग ब्रैकेट क्लोज करते हैं, minus cos is five theta minus cos is seven और two nine theta, sorry nine theta minus five theta. यहाँ पे question complete. Question number one part number five is cos x plus y sine x minus y. पहले देखें ये किस फार्मूले से रिलेट कर रहा है। ये हमारे पास जी रिलेट कर रहा है कोस और साइन, यानी कि कोस पहले है साइन बाद में, इसका मतलब क्या आएगा एस माइनस एस वाला। अब देखें ये तो कंप्लीट फार्मूला भी नहीं है, यहाँ पे टू की कमी पेशी है, तो ये हमारे पास एक कंप्लीट फार्मूला बनेगा। यहाँ यानी कि यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, इस सारी वैल्यू के साथ टू को मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा और डिवाइड भी करना पड़ेगा। ये हमारे पास क्या आ जाएगा, two s plus y into sine x minus y. Multiply किया था, डिवाइड भी कर लेते हैं। अब देखें, अब इस फार्मूले को ओपन करते हैं, हमारे पास क्या है, s sine x plus y plus x minus y. यहाँ पे ये चीज़ को कंसीडर किया जाएगा अल्फा, इस सारी चीज़ को कंसीडर किया जाएगा beta, alpha plus beta minus sine alpha is x plus y and minus इसका माइनस, यानी कि ये होगा sine alpha plus beta minus sine alpha minus beta, ठीक है। ये हमारे पास आ गया अल्फा, ये माइनस का साइन, ये जो माइनस है माइनस फार्मूले का है इधर आएगा, minus beta is x minus y. अब देखें माइनस है ये हो जाएगा प्लस, ठीक है जी, ओवर टू, इधर क्या आ जाएगा साइन, ये हमारे पास y, y से कैंसिल, यहाँ पे x, x से कैंसिल, हमारे पास क्या आ गया two x minus sine two y over two. अगर हम वन ओवर टू को बाहर लिखते हैं तो हमारे पास क्या चीज़ आती है, sine two x minus sine two y. One part number six is cos two x plus thirty degree cos two x minus thirty degree. अब देखें कोस कोस वाला फार्मूला आएगा, कोस और कोस वाला। अब देखें सी सी मतलब क्या है हमारे पास वाला, यहाँ पे हमारे पास आएगा सी प्लस सी। अब देखें फार्मूला कंप्लीट है, अगर नहीं कंप्लीट तो साथ टू आएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि सारी इक्वेशन को हमें टू के साथ मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। Two x plus thirty degree into cos two x minus thirty degree over two के साथ मल्टीप्लाई भी करेंगे और टू के साथ डिवाइड भी करेंगे, ठीक है। अब देखें ये हमारे पास क्या चीज़ कंसीडर की जाएगी, ये हमारे पास अल्फा कंसीडर किया जाएगा, ये हमारे पास बीटा कंसीडर किया जाएगा। अब देखें अब इस फार्मूले को एक्सपेंड करते हैं, हमारे पास क्या आ जाएगा, cos alpha is two x plus thirty degree plus फार्मूले का, चलिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, cos alpha plus beta plus cos alpha minus beta, ठीक है। अब देखें ये चीज़ होगी हमारे पास alpha plus beta is two x minus thirty degree, इसी तरह cos alpha plus beta cos alpha is two x plus thirty degree minus two x plus, minus का साइन यूज करेंगे, माइनस माइनस प्लस, इधर आ जाएगा थर्टी डिग्री ओवर टू। इसी तरह कोस ये थर्टी डिग्री थर्टी डिग्री से कैंसिल, यहाँ पे टू एक्स टू एक्स से कैंसिल, बाकी हमारे पास क्या बच गया four x into cos thirty degree over two, यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया one over two cos four x into cos thirty degree. यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट नंबर सिक्स कंप्लीट है कंप्लीट होता है। आगे question number seven and question number eight मैं लिख देता हूँ। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, sine twelve degree into sine forty six degree, ठीक है। इसको आप लोगों ने खुद करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट जो है वो आपके पास क्या है, sine x plus forty five degree into sine x।